हाय बच्चों, कैसे आप लोग? ये लेक्चर बच्चों की डिमांड पर बनाया जा रहा है। बच्चे बोल रहे थे कि सर एग्जाम समय में drawing sheet per drawing kaise banani chahie और उसमें हमें क्या-क्या शो करना चाहिए। इस लेक्चर में हम वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो बच्चे हमारी एप्लीकेशन पर कोर्स बाय किए हैं उनके लिए हमने गैस पेपर बनाए हैं आरसीसी drawing के और steel structure drawing के, ठीक है। तो आप अपने कोर्स में जाके सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको गैस पेपर के नाम से एक फोल्डर मिलेगा, तो वहाँ पर उसमें आपको गैस पेपर मिलेंगे, जिसमें हमने आरसीसी drawing के दो गैस पेपर डाउन आपके अपलोड कर दिए और स्टील स्ट्रक्चर में एक गैस पेपर। हर एक गैस पेपर में आपको पांच क्वेश्चन दिए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप उनकी प्रैक्टिस करते हैं, वो हमने आपके गैस पेपर इस प्रकार से बनाए हैं कि एग्जाम एग्जाम में आपके क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं, डाटा आपको कैसे दिया जाता है, दोनों लैंग्वेज में है, बाई लैंग्वेज है, हिंदी इंग्लिश दोनों में हमने गैस पेपर आपके बनाए हैं, जिसमें हमने पांच क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है। हम आपको तीन से चार गैस पेपर देंगे, यानी कि आपको पंद्रह से बीस क्वेश्चन, पंद्रह से बीस क्वेश्चन में आपका हम पूरी की पूरी drawing कवर कर देंगे, ठीक है, जिसमें आप अधिक से अधिक यानी कि नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस आपके क्वेश्चन आने के रहेंगे। डाटा भले ही चेंज हो जाए बट आपको क्वेश्चन इसी टाइप के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लेक्चर को शुरू करते हैं। हम बताएंगे आपको कि आपको drawing sheet को किस प्रकार से drawing banani chahie और डाटा उसमें क्या-क्या शो करना चाहिए। देखो, जैसे सपोज that आपकी ये drawing sheet है, ये आपकी drawing sheet है जो एग्जाम में आपको दी गई है, ये आपकी drawing sheet है जो एग्जाम में आपको दी गई है, ठीक है। ऐसा आपको drawing sheet दी जाती है, ऐसे drawing sheet दी जाती है और यहाँ पर एक मोहर लगी रहती है जिसमें आपका यहाँ पर क्या लिखा रहता है, रोल नंबर और डेट और सिग्नेचर वगैरह लिखे रहते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, फिल करना होता है, अपना रोल नंबर करना पड़ता है, फिल डेट फिल करनी होती है, सिग्नेचर करने होते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, drawing sheet में आपको कोई आउटलाइन नहीं करनी होती, इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती, अपना टाइम खराब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई आपको आउटलाइन नहीं करनी, कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आप सोचे कि ये आउटलाइन कर देता वो अच्छी लगी, ऐसा कुछ नहीं है। जिस समय कॉपी चेक होती है सिर्फ आपकी देखा जाता है कि आपने क्वेश्चन को किस प्रकार से किया है, ठीक है। आपकी कोई आउटलाइन वगैरह कुछ नहीं देखी जाती जिस समय कॉपी आपकी चेक होती है। तो इन, इन बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आपको बस अपना रोल नंबर, डेट और सिग्नेचर वगैरह जो करने हैं वो फिल कर, कर देना है। करने के बाद आप कोई भी क्वेश्चन करेंगे, जैसे आप क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं, तो आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर वन या आंसर नंबर वन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, ठीक। तो ये लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन करने से पहले उसकी आप वहां पर क्या दिखाएंगे, जो आप स्केल एज्यूम करोगे, एज्यूम जो आप करोगे, एज्यूम स्केल, आपने स्केल जो एज्यूम की है तो वो वहाँ पर शो करोगे। जैसे आपने one ratio twenty scale assume की है, ठीक है। हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक हम एग्जांपल लेते हैं बीम का, ठीक है। तो आप बीम का क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है, सिंगली रेनफोर्स बीम का क्वेश्चन कर रहे हैं, तो आप उसके ऊपर, उस क्वेश्चन के ऊपर क्या करेंगे, यहाँ पर स्केल लिखेंगे जो आपने स्केल एज्यूम की है। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, अब आप यहाँ पर उसके नीचे वो drawing बनाएंगे, उसके नीचे वो drawing बनाएंगे स्केल के नीचे, जस्ट जो स्केल आपने मानी है उस स्केल के नीचे एक drawing बनाएंगे, ठीक। आपने drawing बनाई यहाँ पर बीम की, जैसे आपने ये drawing बनाई, ये बीम की आपने drawing बनाई यहाँ पर, ठीक है। ये आप बीम की drawing बना रहे हो तो मैं इसमें रेनफोर्स दिखा देता हूँ, मेन बार दिखा देता हूँ, बेंटअप बार दिखा देता हूँ और बेंटअप बार में दिखा देता हूँ, और साथ में क्या दिखा देता हूँ, एंकर बार भी शो कर देता हूँ, ठीक है। और स्टीरप्स भी मैं प्रोवाइड यहाँ पर कर देता हूँ, स्टीरप्स भी मैं प्रोवाइड कर देता हूँ। देखो मैं इस क्वेश्चन में आपको सारी डिटेल आपको फिल करके दिखाएंगे, ठीक। और यहाँ पर मैं इसमें क्या कर देता हूँ, यहाँ पर मैं इसमें आपकी वॉल की मैं हैचिंग भी कर देता हूँ, ब्रिक हैचिंग, ब्रिक हैचिंग भी ऐसे हम कर देते हैं। अब देखो, अब देखो आपने ये इस स्केल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आपको वर्क क्या करना है, क्वेश्चन नंबर वन आपने यहाँ पर लिखा, उसमें आपने क्या शो किया, स्केल एज्यूम की। स्केल एज्यूम करने के बाद अब उसके नीचे आप क्या बनाएंगे, drawing बनाएंगे। drawing बनाने के बाद अब आपको यहाँ पर देखो, जब आप drawing बना रहे हो, कैलकुलेशन कर रहे हो, तो कैलकुलेशन आपको कैलकुलेटर में कर लेनी है, कैलकुलेशन आपको कैलकुलेटर में कर लेनी है। सपोज that कि ये आपके पास क्लियर स्पान है फोर मीटर का, फोर मीटर का, तो आप यहाँ पर लिखेंगे क्लियर स्पान, ठीक है, कितना, फोर मीटर एक्चुअल लिखेंगे आप। अब फोर मीटर को आपने डिवाइड किया कैलकुलेटर से, स्केल से डिवाइड करने के बाद आपने यहाँ पर शो कर दिया। अब आपकी यहाँ पर ये आपकी है वॉल की विड्थ, ठीक है, वॉल की विड्थ आपकी फोर हंड्रेड एम एम, तो आप यहाँ पर लिखेंगे फोर हंड्रेड एम एम, तो यहाँ पर भी आप कितना लिखेंगे फोर हंड्रेड एम एम, यहाँ पर भी आप कितना लिखेंगे फोर हंड्रेड एम एम। तो आपको डायमेंशन एक एक शो करनी है, ठीक। ये आपकी क्या है, बेरिंग ऑन वॉल, तो बेरिंग ऑन वॉल आप शो करेंगे, बेरिंग ऑन वॉल आप शो करेंगे। यहाँ पर क्या है, ये आपकी बेरिंग ऑन वॉल, जैसा आपकी बेरिंग ऑन वॉल आपकी टू हंड्रेड एम एम, तो टू हंड्रेड एम एम शो करेंगे, टू हंड्रेड एम एम शो करेंगे। अब आपने बेंटअप बार शो की थी, बेंटअप बार शो की थी यहाँ तक एल बाई सेवन, तो यहाँ पर आप लिखेंगे एल बाई सेवन, और यहाँ पर भी आप शो करेंगे क्या, एल बाई सेवन, ठीक है। तो बेंटअप बार आप शो करेंगे। अब ऐसे ही आपको क्या करना है, जो आप यहाँ पर, जो आप यहाँ पर क्या दिखाएंगे, क्लियर कवर, तो आप लिखेंगे क्लियर कवर कितना लिया आपने, क्लियर कवर आपने लिया है ट्वेंटी फाइव एम एम, तो ट्वेंटी फाइव एम एम आप क्लियर कवर दिखाएंगे। आपने कौन सी बार प्रोवाइड की है, मेन बार, तो आप यहाँ पर लिखेंगे मेन बार, यानी कि आपको डाटा शो करना है ऐसे, कैलकुलेशन नहीं शो करनी कि मैंने, अ, चार मीटर को मैंने सेंटीमीटर में बदल लिया। अगर आप करने लगो ऐसे कि आपने चार मीटर है, चार मीटर को आपने हंड्रेड से हंड्रेड से आपने मल्टीप्लाई किया और आपके पास फोर हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया, फोर हंड्रेड सेंटीमीटर को आपने स्केल से डिवाइड किया, स्केल से डिवाइड करने के बाद आपके पास ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। तो ये कैलकुलेशन नहीं आपको शो करनी है, ये कैलकुलेशन आपको सिर्फ कैलकुलेटर पर ही आपको सोल्व करके डायरेक्ट दिखानी है, ठीक है। तो ये आपको शो नहीं करनी, ये आपको जो भी कैलकुलेशन आप करोगे, जो भी आप डिवाइड करोगे वो शो नहीं करना। बस आपको क्या करना होता है, सबसे ऊपर आपको जो आपने एज्यूम की है स्केल, यानी कि माना स्केल, अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हो तो हिंदी में लिख सकते हो माना स्केल। माना स्केल मैंने क्या ली है, वन रेशियो ट्वेंटी के लिए जो आप स्केल लोगे, ठीक। उसके जस्ट नीचे आप वो drawing बनाओगे जो जिस स्केल पर आप ये drawing बनाना चाहते हो, उसके जस्ट नीचे आपने क्या बनाई, उसके जस्ट नीचे आपने बनाई drawing. Drawing बनाने के बाद जो जो आपको डेटा दिया गया है या आपने जो माना है वो यहाँ पर मेंशन करना है। अब जैसे मैंने मेन बार मान ली, मेन बार में मान ली, यहाँ पर मैंने, मैंने माना सिक्सटीन एम एम डाई की मैंने मेन बार मान ली, ठीक है। तो ऐसा आपने मेन बार दिखाई, कितने नंबर्स ऑफ बार मानी आपने, फोर नंबर्स ऑफ बार मानी, जितनी भी आपने मानी। इसमें जो आपने बेंटअप बार दिखाई है तो आप लिख सकते हो with bent up bar, bent up bar, ठीक है, ये लिख सकते हो। ऊपर आपने क्या दिखाई है, एंकर बार दिखाई है, तो आप एंकर बार शो कर सकते हो, एंकर बार, ठीक है, एंकर बार आप शो कर सकते हो। कितने, कितने एम एम डाई की आपने बार ली है, जो भी आपने ली है, ठीक है, टेन एम एम डाई की जो भी आपने बार ली है, ठीक है, कुछ भी आपने लिया है वो दिखाना है। और यहाँ आपने स्टीरप्स प्रोवाइड किए तो स्टीरप्स आप शो कर सकते हो, आप स्टीरप्स शो कर सकते हो, स्टीरप्स आप शो कर सकते हो जिस एम एम डाई के लिए। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको बस मेंशन करनी है, इसके अलावा एक्स्ट्रा आपको कैलकुलेशन नहीं शो करके दिखानी। रही बार बेंडिंग शेड्यूल की बात, वो आपको दिखाना नहीं है, डायरेक्ट आपको drawing बनानी है। क्या करना है, स्केल एज्यूम करते हो, जो स्केल एज्यूम करते हो जस्ट उसके नीचे आप क्या करेंगे, वो drawing बनाएंगे, ठीक है। और वो drawing बनाने के बाद जो डायमेंशन है आपकी, जो डायमेंशन है आपकी, वो सारी डायमेंशन आपको शो करके दिखानी है। क्या दिखानी है, शो करके दिखानी है। अब जैसे ये आपने बनाया तो ये आपने क्या बनाया, एक एल सेक्शन बनाया, तो जस्ट इसके नीचे आप क्या लिखेंगे, इसके नीचे यहाँ पर आप लिखेंगे एल सेक्शन। क्या लिखेंगे, एल सेक्शन, जो आपको क्वेश्चन में पूछा गया है, जो क्वेश्चन में आपको पूछा गया है तो वहां पर उसके नीचे लिख देंगे ये आपने क्या बनाया, एल सेक्शन। तो यहाँ पर ये drawing आपकी क्या हो जाती है, पूरी कंप्लीट हो जाती है। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा कुछ भी डाटा आपको दिखाना नहीं होता। अब आपको क्रॉस सेक्शन बनाना है, क्रॉस सेक्शन बनाना है तो आप क्या करेंगे, ऐसे यहाँ पर सेक्शन काट के दिखाएंगे। जैसे एक्स एक्स सेक्शन काटा आपने तो यहाँ पर आपने साइड में कहीं पर, अ, क्या दिखाया, एक्स एक्स सेक्शन दिखाया, मिड स्पान से, मिड स्पान से ऐसा आपने दिखाया, तो उसमें भी आप ऐसे ही डाटा शो करेंगे।
ठीक है, उसमें भी आप ऐसे ही डाटा शो करेंगे। जैसे नीचे आपने मेन बार है, मेन बार शो करेंगे, ऊपर एंकर बार है तो ऐसा शो करेंगे, ठीक है। ऐसे ही आपने यहाँ पर काटा सपोर्ट के पास Y Y section, Y Y section, तो इसमें भी आप पूरी डिटेल दिखाएंगे कि इतनी इसकी विड्थ थी, इतनी इसकी गहराई थी, नीचे मैंने आपकी मेन बार मानी थी, ऊपर मेरी एंकर बार थी, ये मेरी स्टीरप्स थी और ये मेरा क्लियर स्पान था। ये सारी चीज़ें आपको दिखानी है। बस यही सब आपको शो करके दिखाना होता है drawing के अंदर। कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर पर ही करेंगे, ठीक है, उसमें drawing sheet को ख़राब करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक। ऐसे ही सेम वर्क आपको करना होता है। अगर आप steel structure drawing की बात करें तो वही वर्क सेम वहाँ पर भी करना होता है। कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर पर कीजिए, वहाँ पर डायरेक्ट drawing बनाइए और drawing बना के उसकी डायमेंशन शो कीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि जो आप स्केल मान रहे हो उस स्केल के नीचे ही वो drawing आपकी बननी चाहिए। ये नहीं कि आपने स्केल यहाँ साइड में लिख दी और drawing आप इधर बना रहे हो, ये नहीं करना, ठीक है। ये ध्यान रखना कि ये नहीं करना कि स्केल आपने यहाँ पर लिख दी और इधर आप drawing बना रहे हो। जो स्केल आपने लिखी है जस्ट उसके नीचे ही आपको वो drawing बनाकर दिखानी है पूरी प्रॉपर रूप से, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती है। और ऐसे आपको drawing sheet पर कोई भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना कि आप इधर बाउंड्री कर दो, ये कर दो, तो एक्स्ट्रा कोई वर्क आपको नहीं करना होता है, ठीक है। बस सिंपल वे में आपको स्केल लेनी है, drawing बनानी है और उसकी जो एक्चुअल डायमेंशन है या जो आपने मानी है वो शो करनी होती है। कैलकुलेशन आपको शो करनी नहीं होती कि आपने इसको इतने से डिवाइड किया, इसको इतने से डिवाइड किया, वो ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन में इतना करके आना है जितना हमने आपको बताया है। क्वेश्चन आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो, वो आपके ऊपर है कि अगर आपके पास टाइम है तो आप क्वेश्चन लिख सकते हो कि क्वेश्चन में यहाँ पर कोई पूरा क्वेश्चन लिख दो, क्या फ़ायदा उसका लिखने का। आप क्वेश्चन नंबर वन लिखिए, क्वेश्चन नंबर वन का यहाँ पर लिख दीजिए सोल्यूशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक। क्या करेंगे आप, क्वेश्चन नंबर वन और नीचे सोल्यूशन, क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर सोल्यूशन लिख दो या आंसर लिख दो उसका, ठीक है। तो ऐसा आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन करके दिखाना है। इसके इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटीज आपको drawing sheet पर नहीं करनी होती, ठीक है। तो चलिए, आपके एग्जाम नज़दीक है तो अच्छे से तैयारी कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और जो गैस पेपर हमने आपको एप्लीकेशन पर प्रोवाइड की है उनकी प्रैक्टिस भी बहुत अच्छे तरीके से कीजिए। Okay, thank you.